एक बार 1 करोड़ बन जाए, नौकरी छोड़ के ना वापस झांसी चला जाऊंगा। मनीष, 1 करोड़ बन जाए डलहौजी में कैफे खोल लूंगी। 1 करोड़ बन जाए हम अपना खुद का स्टार्टअप शुरू कर लेंगे। As a Z fund expert ये बातें मेरे लिए बहुत कॉमन है। आफ्टर ऑल पैसा सपने पूरे करने का ही तो जरिया है। कैसे बनाया जाए 1 करोड़ का corpus? एक corpus बनाने के मूलतः दो तरीके हैं। पहला, बिजनेस बनाया जाए और उस बिजनेस में इतना प्रॉफिट हो या उसे बेचकर 1 करोड़ का corpus बना लिया जाए। दूसरा तरीका होता है बचत और निवेश। हर दिन, हर हफ्ते या हर महीने आय में से कुछ पैसा बचाया जाए और उसे इस तरह से इन्वेस्ट किया जाए कि आपका 1 करोड़ का corpus बन जाए। इस video में हम पहले ऑप्शन की बात नहीं करेंगे। हम आपको कोई बिजनेस आइडिया नहीं देंगे और बिजनेस करने का कोई तरीका भी नहीं बताएंगे। video में हम बात करेंगे बचत और निवेश की। मैं हूं Maneesh Taneja और आप देख रहे हैं ZFunds। ZFunds जहां आप कर सकते हैं 5 फंड हाउसेस की 200 से भी ज्यादा स्कीम्स में डेली SIP। जब हम कमाते रोज हैं, खर्चते रोज हैं, बचाते रोज हैं, तो क्यों ना रोज इन्वेस्ट करें। ZFunds जहां 10,000 से भी ज्यादा लोग कर रहे हैं daily SIP। Thank you, thank you to all of you. आप ZFunds के जरिए ना सिर्फ डेली सेव कर रहे हैं, अब आप कर रहे हैं डेली इन्वेस्ट। डेली investments के जरिए पहुंच रहे हैं अपने financial goals के और भी करीब। So thank you, thank you for your confidence in ZFunds. आपकी savings savings नहीं है, ये है कैपिटल यानी पूंजी। हर दिन, हर हफ्ते, हर महीने जो भी आप कमाते हैं, अपनी ज़रूरतों पे खर्च करने के बाद जो भी पैसा आप बचाते हैं वो हो गई आपकी पूंजी। अगर आप अपनी पूंजी इन्वेस्ट नहीं करेंगे तो आपकी savings को 1 करोड़ होने में कितना समय लगेगा, अपना ये गणित आप मेरे से बेहतर जानते हैं। 1 करोड़ बनने में कम समय लगे, इसका एक ही तरीका है, निवेश। तो कहां इन्वेस्ट किया जाए? इन्वेस्ट किया जाए ऐसी जगह जो दे savings account से ज्यादा रिटर्न। इस ग्राफिक को देखें, एक एग्जाम्पल से समझाने की कोशिश करता हूं। अगर आप हर महीने दस हजार रुपए इन्वेस्ट करते हैं अपने बैंक के savings account में, तो 1 करोड़ का corpus बनने में लगेंगे तकरीबन सैंतीस, थर्टी सेवन ईयर्स। अगर आप हर महीने दस हजार रुपए करते हैं एक बैंक FD में, यानी एक बैंक FD करते हैं हर महीने दस हजार रुपए की, तो 1 करोड़ का corpus बनने में लगेंगे तकरीबन 28 साल। अगर आप हर महीने दस हजार रुपए इन्वेस्ट करते हैं Gold में, तो 1 करोड़ का corpus बनने में लगेंगे तकरीबन 23 साल। और यदि आप हर महीने दस हजार रुपए इन्वेस्ट करते हैं किसी ऐसी जगह या किसी ऐसे investment option में जो दे रहा है 12% का सालाना रिटर्न, तो 1 करोड़ का corpus बनने में लगेंगे तकरीबन 20 साल। 12% का रिटर्न कहां जनरेट किया जाए? Equity mutual funds से। ये पिछले 5, 7, 10 और 20 सालों का लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप कैटेगरी के फंड्स का रिटर्न है।
इन सभी कैटेगरी के फंड्स में आप डेली, वीकली, मंथली, क्वार्टरली या एनुअल एसआईपी कर सकते हैं। जब पैसा सरप्लस हो तो लमसम से टॉपअप भी कर सकते हैं। तो mutual funds में एसआईपी करने से या लमसम इन्वेस्टमेंट करने से 1 करोड़ का corpus बन जाएगा? वेल, लाइफ इतनी सिंपल नहीं होती, कुछ बातों का ख्याल रखना पड़ेगा। After all life Excel sheet और यूट्यूब वीडियोस में नहीं जी जाती। यूट्यूब, यदि आप इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन चाहते हैं जो है सही और आसान, तो आज ही हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। और यदि हाँ, आप चाहते हैं किसी mutual fund स्कीम के बारे में और इंफॉर्मेशन, तो हमारे इस video के कमेंट सेक्शन में एक कमेंट ड्रॉप करें। हमारे 1 करोड़ का corpus बनाने के प्लान में दो बड़े रिस्क, अनएक्सपेक्टेड खर्चा या अनएक्सपेक्टेडली इनकम का कम हो जाना या बंद हो जाना। लाइफ है यानी अनसर्टेनिटी है। आपकी ये डेली, वीकली, मंथली, क्वार्टरली या एनुअल investments होती रहे और ग्रो करती रहे, इसके लिए जरूरी है कि आप अनएक्सपेक्टेड खर्चों के लिए रेडी हों और इनकम इंटरप्शन आपकी savings को ना रोक सके। हमारी लाइफ में सबसे बड़ा अनएक्सपेक्टेड खर्चा होता है बीमारी का इलाज। फैक्ट है, कभी भी कहीं भी हम या हमारे परिवार में कोई भी बीमार पड़ सकता है। इलाज का खर्च हमारी सारी savings हिला देता है। इसलिए जरूरी है आपके पास हो एडिक्वेट हेल्थ इंश्योरेंस। आज ही अपने परिवार और अपने लिए एक हेल्थ इंश्योरेंस कवर लें। दूसरा रिस्क है इनकम इंटरप्शन। बिजनेस में उतार चढ़ाव या नौकरी चले जाना आज एक आम बात है। ऐसे दिनों के लिए जरूरी है एक रेनी डे फंड। हर महीने जो आपका मिनिमम खर्च है उसे 6 से मल्टीप्लाई करें और इस corpus को अलग से रख दें। 1 करोड़ तक का रास्ता और आसान हो जाए यदि हम 10,000 की मंथली savings के अलावा हर दिन, हर हफ्ते, हर महीने, हर साल कुछ टॉप अप investments भी करते रहें। Mutual funds की खासियत ही यही है, आप इनमें कभी भी कहीं से भी 100 रुपए से भी इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं। तो दिन, हफ्ते, महीने, साल के एंड में जो भी पैसा बच जाए उसे इन्वेस्ट किया जाए। ZFunds में हमारा एक ही पर्पस है, भारतीयों की बचत का सही जगह निवेश। हर भारतीय के घर में गुल्लक है। हम हर दिन, हर हफ्ते, हर महीने, हर साल कुछ पैसा बचाते हैं, पर क्या हम हर हफ्ते, हर महीने, हर साल या हर दिन इसको ठीक से इन्वेस्ट करते हैं? अपनी बचत को रोज इन्वेस्ट करें। आप जब कमाते रोज हैं, खर्चते रोज हैं, बचाते रोज हैं, तो क्यों ना रोज इन्वेस्ट करें। आज ही अपने Z fund expert से बात करें या हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करें। हमारा व्हाट्सएप नंबर है seven two one double seven four six double two four. Thank you for watching Z Funds. Z Funds, जहां है आपकी investments सही और आसान।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.